दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे janmtithi kaise nikale, ठीक है। आज का तारीख मालूम है हम हमको और आज का उम्र भी मालूम है कि आज हम कितने वर्ष, कितने महीने और कितने दिन के हो गए हैं, और आज की तारीख मालूम है, चाहे किसी भी तारीख से हम लोग अपना उम्र निकाल सकते हैं, ठीक है। तो दिया है आज की तारीख 24/11/2022 और आज का उम्र जो दिया है 24 वर्ष 10 महीना 4 दिन है, ठीक है। ये दिन है, ये महीना है और ये वर्ष है, यानी कि 24 वर्ष 10 महीना और 4 दिन का हुआ है एक व्यक्ति आज के तारीख में 24/11/2022 को। तो उसका janmtithi kaise है, इस, इससे पहले वीडियो में हम लोग देखते थे एज निकालना कि कितना वर्ष का हो गया है। इसमें दिया है कि आपका वर्ष दे दिया है कि 24 वर्ष का हो गया है। इसके बाद हमको निकालना है कि इसका janmtithi क्या है, ठीक है। तो देख लेते हैं। वही फंडा सिंपल सा है आपका, सबसे पहले दिन में घटाना है, इसके बाद माह में घटाना है, इसके बाद साल में घटाना है। तो 24 दिन है और 4 दिन है, तो 24 में से 4 घट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। 24 में से 4 घट जाएगा, यहाँ पे बचेगा 20, ठीक है। यहाँ पे बचेगा 20, 11 में से 10 भी घट जाएगा और यहाँ पे बचेगा 1। अब यहाँ पे 22, 2022 है और यह 24 है, ठीक है। तो 2022 में से 24 घट जाएगा तो बचेगा उन्नीस सौ अंठानवे, 12 में से 4 गया 8, ठीक है, और ये 1 बच गया, 11 में से 2 गया, यहाँ पे 9 बचा, ये वाला 9 बचा है और ये 1 बचा है, यानी कि इसका janmtithi है 20 तारीख एकवा महीना उन्नीस सौ अंठानवे, यानी कि janmtithi हम लोग लिख देंगे इसको। janmtithi आपका हो गया बीस एक उन्नीस सौ अंठानवे, यानी कि 20 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे। अगले वीडियो में हम लोग देखते हैं, यहाँ पे दिन, माह और वर्ष तीनों दिया है, लेकिन ये, ये वाला इस वाला क्वेश्चन में हासिल वाला आ गया, ठीक है। 12 में से आपका 18 घट नहीं सकता है, तो ये इससे हासिल लेगा, ठीक है। तो 12 है और ये इससे हासिल लेगा। तो अगस्त आपका होता है 31 दिन का, तो ये, ये इसको 31 दिन दे देगा और 31 और 12 मिल के हो जाएंगे, 31 और प्लस 12 मिल के हो जाएंगे 31 दो तैंतीस दस तिरालीस। अब तिरालीस में से 18 घट जाएगा, ठीक है। तो तिरालीस में से हम लोग 18 को माइनस कर देते हैं, 13 में ले 8 गया 5 और ये 3 हो गया, 3 में से 1 गया 2, यानी कि ये वाला आपका 25, ये डे है, डे मतलब दिन हो, दिन लिखे हैं हम लोग, और यहाँ पे एम मतलब मंथ और वाई मतलब ईयर, ठीक है। पच्चीस हुआ तो ये बच गया है सात, तो सात में से दस जाएगा नहीं, ये भी इससे हासिल लेगा, तो ये इसको बारह मंथ दे देगा। तो बारह और सात आपका होता है उन्नीस, उन्नीस मंथ में से दस मंथ अगर घट जाएगा तो ये आपका बचेगा नौ मंथ, ठीक है। ये डे है और ये मंथ है और ये बच गया है दो हज़ार इक्कीस। अब हम लोग देखते हैं दो हज़ार इक्कीस में हम लोग छब्बीस घटा देते हैं, ठीक है। तो ग्यारह में से छः गया पाँच और ये एक बचा है, तो ये हिस्सा हासिल है, ग्यारह में से दो गया नौ और ये वाला हो गया उन्नीस सौ पंचानवे, यानी कि उन्नीस सौ पंचानवे। जन्म तिथि हम लोग लिख देंगे, जन्म तिथि यानी कि पच्चीस नौ उन्नीस सौ पंचानवे, पच्चीस नौ उन्नीस सौ पंचानवे, यही हमारा आंसर।